बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लेक्चर्स में डिस्कस कर रहे हैं कि सेंट्रल बैंक की बैलेंस शीट पे क्या फ़र्क पड़ता है जब डिफरेंट ऑपरेशंस होते हैं, और उसमें हमने करेंसी टू डिपॉजिट रेशो भी देखा, हमने ओपन मार्केट ऑपरेशन भी देखा, और हमने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को सेंट्रल बैंक की तरफ से दिया गया लोन उसके इफेक्ट्स को भी देखा। अगर आप इन जस्ट तीन को एनालाइज करें तो एक रिजल्ट सामने आ रहा है कि जब पब्लिक ने डिसीजन लिया करेंसी वाला, तो उससे तो Monetary Base पे फर्क नहीं पड़ा था, सिर्फ रिजर्व्स पे फर्क पड़ा था। और जो दो सेंट्रल बैंक की तरफ से ऑपरेशन हुए, ओएमओ या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन देने का, उन दोनों से one to one monetary base पे इफेक्ट हो गया। इससे एक परसेप्शन डेवलप हो सकती है, और वो परसेप्शन ये डेवलप हो रही है कि सेंट्रल बैंक के परफेक्ट कंट्रोल में है monetary base, central bank monetary base को जिस वैल्यू पे रखना चाहता है रख सकता है। लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं। क्यों? इसलिए कि अभी कुछ डिटर्मिनेंट्स और भी हैं। ऑल्दो उन डिटर्मिनेंट्स का रोल कम होता है, लेकिन बहरहाल वो मौजूद हैं, और वो हम देखना चाहेंगे कि वो कौन से डिटर्मिनेंट्स हैं इन तीन के अलावा जो हम डिस्कस कर चुके हैं, जो इफ़ेक्ट करते हैं Monetary Base. और वो कौन से हैं? एक है फ्लोट, एक है government's account with the central bank, और एक इशू हम डिस्कस करना चाहेंगे foreign exchange market intervention as directed by the government, federal government. तो ये तीन जो हैं, इन इश्यूज की बेस पे हम ये देखेंगे, ये तीन ऐसे डिटर्मिनेंट्स हैं जिनसे सेंट्रल बैंक के कंट्रोल में Monetary Base नहीं रहता। इनमें से पहला फ्लोट। तो पहले हमें फ्लोट को डिफाइन करना पड़ेगा। फ्लोट क्या है? देखिए, फ्लोट का कॉन्सेप्ट बेसिकली ये है कि जब एक चेक लिख दिया जाए तो एक दफ़ा चेक क्लियरिंग में एक तरफ माइनस होता है एक बैंक के अकाउंट में, एक तरफ प्लस होता है। तो वो थोड़ा टाइम जिस दौरान अकाउंट में प्लस हो जाए लेकिन जहां से माइनस होना है माइनस अभी नहीं हुआ, तो उस थोड़े टाइम के लिए वो मनी दो जगह पे काउंट हो जाती है। जब दो जगह पे काउंट होती है तो Monetary Base बढ़ जाती है। फ्लोट का एक टेक्निकल डेफिनेशन ये है कि available balance minus book balance, यानी कि एक बिजनेस एंटिटी है, उसका एक एक्चुअली बैलेंस है और एक उसकी बुक वैल्यू है, यानी कि उसकी बुक्स में जो बैलेंस आ रहा है। तो जब उसने चेक इशू कर दिया तो वो उसकी बुक्स में वैल्यू माइनस हो गई, लेकिन प्रैक्टिकली दूसरी तरफ ट्रांसफर नहीं हुआ तो बैंक में मौजूद है, तो इसको हम कहेंगे ये फ्लोट हो गया। अब ये फ्लोट को समटाइम पर्पसफुली भी लोग यूज़ करते हैं, बिजनेस एंटिटीज यूज़ करती हैं, इसके कुछ बेनिफिट्स होते हैं, लेकिन हम उस डिटेल में नहीं जाते। हमारा इस वक्त पॉइंट ये है कि फ्लोट की वजह से जो मनी है वो दो दफ़ा काउंट हो रही होती है सिस्टम में, एक अकाउंट में भी हो रही है, दूसरे अकाउंट में भी हो रही है। तो ये जो ट्वाइस काउंटिंग है इसकी वजह से मनी सप्लाई बढ़ जाती है। होता ये टेम्पोररी है, ये एक घंटे के लिए भी हो सकता है, मैक्सिमम एक दिन के लिए भी हो सकता है। इसमें समटाइम्स वेदर का रोल आ जाता है, समटाइम्स कोई इसमें सीजनैलिटी, जैसे कुछ ख़ास हफ्ते के दिनों में ऐसा होता है जिस दिन काम ज़्यादा हो उस दिन बीच में डिलेज हो जाते हैं, लेकिन बहरहाल ऐसा होता है। दूसरा इशू गवर्नमेंट का है। अब गवर्नमेंट के जो है वो कमर्शियल बैंक में अकाउंट्स होते हैं, क्योंकि जो है वो उसकी डीलिंग होती है उससे, जबकि गवर्नमेंट का एक सेंट्रल बैंक के पास अकाउंट होता है जिससे मेन गवर्नमेंट की पेमेंट्स होती। तो अगर गवर्नमेंट जो है वो कमर्शियल बैंक में से अपने अकाउंट में से अमाउंट विड्रॉ करे और सेंट्रल बैंक के अकाउंट में डिपॉजिट करे कुछ ऑपरेशंस के लिए, तो उससे होगा ये कि कमर्शियल बैंक से रिजर्व निकल गए और सेंट्रल बैंक के पास रिजर्व चले गए, और जो कमर्शियल बैंक से रिजर्व निकल गए इसका मतलब है वो मार्केट से आउट हो गए। याद रखें, जो करेंसी या रिजर्व सेंट्रल बैंक के पास है उसका इकोनॉमी में कोई इंपैक्ट नहीं होता, उसे हम ना रिजर्व्स कहते हैं ना उसे हम करेंसी कहते हैं। करेंसी और रिजर्व्स वही हैं जो सेंट्रल बैंक ने इशू कर दिए, उसी को हम इकोनॉमी के लिए रिजर्व और करेंसी कहेंगे। तो करेंसी जब तक इशू नहीं हुई सेंट्रल बैंक के पास है, इट इज वर्थलेस, यानी कि उसकी इकोनॉमी में कोई मीनिंग नहीं है, कोई वर्थ नहीं। तो चूंकि ये रिजर्व वापस चले गए तो इसका मतलब है इकोनॉमी के अंदर या मार्केट के अंदर रिजर्व्स कम हो गए, बैंक्स के रिजर्व्स कम हो गए, तो इसका मतलब है Monetary Base भी कम हो गया। फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इंटरवेंशन, ये तीसरा एस्पेक्ट है या तीसरा एक डिटर्मिनेंट है Monetary Base का, जिसको हम कहते हैं कि इसकी वजह से Monetary Base सेंट्रल बैंक के कंट्रोल में नहीं रहती। तो हमें पहले ये देखना है कि फॉरेन एक्सचेंज मार्केट इंटरवेंशन होती क्या है। देखें, इसकी एक एग्जाम्पल ले लें कि पाकिस्तान में हमारी करेंसी है रुपी, और हम उसका एक्सचेंज रेट मोस्टली डॉलर से देख रहे होते हैं। हम देखते हैं कि इतने रुपीस का डॉलर हो गया। अगर हमारी करेंसी पे ऐसा प्रेशर आ जाए कि वो डिप्रिशिएट होने लग जाए और डॉलर की वैल्यू बढ़ना शुरू हो जाए हमारे मुल्क में, तो उसका एक तरीका हो सकता है कि सेंट्रल बैंक के पास क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स होते हैं, हमने एनएफए में पढ़ा है, तो वो अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में से मार्केट को फॉरेन एक्सचेंज सेल करे, जिसे हम कहते हैं इंटरवीन करे, इंजेक्ट करे। तो उससे क्या होगा, उससे भी Monetary Base पे फर्क पड़ेगा। तो जब आपकी करेंसी पे प्रेशर हो कि वो वीक हो रही हो, डिप्रिशिएट हो रही हो, तो फिर सेंट्रल बैंक को डॉलर सेल करने पड़ेंगे इंटरबैंक मार्केट। जब वो ये सेल करता है तो उसका एनएफए जो है वो डिक्रीज हो जाता है। क्यों? एनएफए के अंदर फॉरेन करेंसी शामिल थी, फॉरेन एक्सचेंज शामिल है।
तो जो आपके एसेट्स में, सेंट्रल बैंक के एसेट्स में एक एनडीए है मेन, एक एनएफए है, तो फॉरेन एक्सचेंज चूंकि उसने सेल कर दिया इंटर बैंक मार्केट में, तो जाहिर है उसका एनएफए कम हो गया, नेट फॉरेन एसेट्स उसके कम हो गए। और दूसरी तरफ जो एनडीए है उसमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन है, उन पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा। तो इसका मतलब यह है कि एनडीए में फर्क नहीं पड़ा, एनएफए कम हो गया है। अब एनडीए और एनएफए को एसेट साइड से मिलाएं तो ये Monetary Base बनती है। जैसे लाइबिलिटी साइड से करेंसी और रिजर्व्स को मिलाएं तो Monetary Base बनती है, इसी तरीके से एसेट साइड से मिलाएं तो एनडीए और एनएफए को मिलाने से Monetary Base बनती है। तो जब एनडीए पे कोई फर्क नहीं पड़ा, एनएफए कम हो गया है, तो इसका मतलब है Monetary Base कम हो जाएगी। अब ये Monetary Base सेंट्रल बैंक के अपने एक्शन की वजह से बेशक हुई है, लेकिन जो एक्सचेंज रेट को किसी रेट आ, किसी खास लेवल पे रखना है, इसका डिसीजन गवर्नमेंट का भी हो सकता है। तो इस वजह से हमने कहा कि ये उसका कंट्रोल कम रह जाता है, या आप इसको यूं भी कह सकते हैं कि सेंट्रल बैंक का कंट्रोल अपना ही अपनी Monetary Base पे कम हो जाएगा अगर वो एक्सचेंज रेट को स्टेबलाइज करने के लिए मार्केट में इंटरवेंशन करे। और फाइनली हम कंक्लूड करते हैं कि हमारे पास तीन जो मेन डिटर्मिनेंट्स आए, अदर देन वो डिटर्मिनेंट्स जो फाइनेंशियल मार्केट को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन देना या करेंसी चेंज होना या ओएमओ कंडक्ट करना, उसके अलावा जो तीन डिटर्मिनेंट्स हम पढ़े, जिसमें फ्लोट है, जिसमें shifting government deposit from commercial bank to central bank है, और फिर सेंट्रल बैंक की अपनी फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में इंटरवेंशन है, इन तीनों से सेंट्रल बैंक का अपनी ही मॉनेटरी लाइबिलिटी, अपनी ही मनी या अपनी रिजर्व मनी या उसकी Monetary Base पे उसका कंट्रोल कम हो जाए। Thank you.